Hello everyone, good morning and welcome back to my new vlog. और अभी सुबह का टाइम है और आज ना बादल हैं और बारिश भी हो गई थी सुबह सुबह और बस बालकनी पे बस थोड़ा सा मौसम देखा और इसके बाद मैं आ गई हूँ अंदर और यहाँ पे मैं कर रही हूँ रियान के टिफ़िन की तैयारी। तो आज मैं रियान को देने वाली हूँ आलू के सैंडविच। तो बस यहाँ मैंने आलू लिए हैं और इनको अच्छे से धो लेंगे और इसके बाद इनको मैं कुकर में डाल दूँगी और इनको मैंने रख दिया है गैस पे बॉईल होने के लिए। और अब मैं करूँगी पानी गरम। तो केटल में मैंने पानी भर के और बस इसको लगा देंगे गरम होने के लिए। तो जब से मैंने ये केटल लिया है ना तो मेरा काम बहुत ही आसान हो गया है। तो बार बार पानी गर्म नहीं करना पड़ता है, बस एक बार में पानी गर्म हो जाता है। और आज मुझे बनानी है कटहल की सब्ज़ी। तो ये कटहल कल रात में आया हुआ था तो बस इसको मैंने फ्रिज में रख दिया था और आज मैं इसकी सब्ज़ी बना दूँगी क्योंकि ये ज़्यादा दिन नहीं चलता है। तो कटहल के ना बड़े बड़े पीसेस आते हैं तो इसके मैं छोटे छोटे पीस कट कर लूँगी और इसके बाद इसको मैं धो लूँगी। दो तीन बार साफ़ पानी से इसको धो लेना है और इसके बाद इसमें डालेंगे पानी और इसको रख देना है गैस पे बॉयल होने के लिए। तो बस यहाँ जब तक आलू बॉयल हो रहे हैं, जब तक कटहल बॉयल हो रहा है। और अब मैं पीऊँगी अपना गुनगुना पानी। तो यहाँ मैंने गिलास में डाली है एक चम्मच शहद और इसमें मैंने गुनगुना पानी डाल दिया है और बस अपना गुनगुना पानी मैंने पी लिया है। और इसके बाद मैं कर रही हूँ अब सैंडविच की तैयारी। तो बस आलू बॉयल हो गए हैं और जब तक मैं प्याज कट कर लेती हूँ तो यहाँ मैंने एक प्याज लिया है, उसको बारीक कट कर लेना है। और आलू तो बॉयल हो गए हैं, आलू को मैंने हटा दिया है और अब मैंने गैस पे रख दिया है दूध। तो इस टाइम ना दूध भी आ जाता है। तो यहाँ गैस पे मैंने रख दिया है दूध बॉयल होने के लिए। आलू भी बॉयल हो गए हैं, बस जल्दी से आलू को कुकर से बाहर निकालेंगे ताकि थोड़े से ठंडे हो जाएं। और इस टाइम मैं रियान को भी उठा देती हूँ। रियान तो इस टाइम ना बाथरूम में गए हैं, अपना बस ब्रश ब्रश करेंगे और नहाएंगे धोएंगे। तो जब तक रियांत स्कूल के लिए तैयार हो रहे हैं तब तक मैं सैंडविच बना दूंगी। तो बस यहाँ देखिए आलू के मैंने जल्दी जल्दी से दो टुकड़े किए ताकि ये जल्दी से ठंडे हो जाएं। और बस जल्दी जल्दी गरम ही गरम मैंने इनका छिक्कल हटाया और मैंने बस थोड़े से ही जल्दी से आलू छील लिए हैं रियांत के लिए ही, कि ताकि जल्दी से रियांत के लिए ही सैंडविच बन जाए। और जल्दी से उसको मैंने मैश कर दिया है आलू को। और इसमें मैंने डाल दिया है लाल मिर्च पाउडर डाला है, थोड़ा सा जीरा पाउडर डाला है और इसमें डाल दिया है मैंने नमक। और बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद मैंने इसमें हरा धनिया डाल दिया है और जो मैंने प्याज काटा था वो मैंने डाल दिया है। तो प्याज खूब सारा डालो, जितना ज़्यादा प्याज डालेंगे उतने ही ज़्यादा अच्छे सैंडविच लगते हैं। बस सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। और इसके बाद मैंने यहाँ पे ब्रेड ली है और बस अब ब्रेड पे ये आलू का मसाला अच्छे से फैला देना है, खूब भर के फैलाना है।
बस यहाँ गैस पे मैंने तवा रख दिया है और तवे पे घी डालेंगे और इनको घी में अच्छे से सेक लेना है। तो ये ना जो आलू के जो सैंडविच हैं बहुत ही अच्छे लगते हैं, बच्चों को तो बहुत ही पसंद आते हैं। तो आज मैं रियान को टिफ़िन में सैंडविच दे रही हूँ, तो आज तो टिफ़िन पूरा ख़त्म होके आने वाला है क्योंकि सैंडविच बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं इसको। और पूड़ी पराठे दे दो ना तो ये बिल्कुल भी टिफ़िन अपना ख़त्म करके नहीं आता है। तो ज़्यादातर मैं पराठे ही देती हूँ, पूड़ी इतनी ज़्यादा नहीं बनाती हूँ। तो बस यहाँ देखो तवे पे थोड़ा सा घी डालेंगे और बस इस तरह से सैंडविच को दोनों साइड से सेक लेना है और खूब करारा करारा इसको बनाना है। और बस मैं यहाँ पे दो सैंडविच बना रही हूँ, एक तो रियान को टिफ़िन में दूँगी और एक अभी morning में खा के जाएंगे। और यहाँ सैंडविच देखिए सिक गए हैं, इनके मैंने दो टुकड़े कर दिए हैं ट्रायंगल शेप में ताकि खाने में ये इजी रहें, आराम से खा सकें। तो बस यहाँ मैं सिल्वर फॉइल लूँगी और इसमें एक सैंडविच मैं पैक कर दूँगी। तो ये देखिए कितने बढ़िया सैंडविच बना हुआ है, देखने में भी अच्छा लग रहा है और खाने में भी बहुत टेस्टी होते हैं। तो इस तरह के सैंडविच वगैरह दो ना तो बच्चे अपना टिफ़िन पूरा ख़त्म करके आते हैं। और जब बच्चा टिफ़िन ख़त्म करके आता है ना पूरा, तो सबसे ज़्यादा खुशी माँ को होती है। तो बस मेरी यही कोशिश रहती है मैं अच्छा खाना दूँ और ये अपना टिफ़िन ख़त्म करके आए। और बस यहाँ मैंने रियान का टिफ़िन पैक कर दिया है, थोड़ी सी मैंने सॉस रख दी है ताकि ये आराम से खा ले, सॉस के साथ अच्छा लगता है खाने में। और फ्रूट्स ब्रेक के लिए मैं दे रही हूँ ग्रेप्स। तो घर में जो भी फ्रूट्स होते हैं वो मैं रियान को टिफ़िन में देती हूँ। तो बस यहाँ देखिए मैंने थोड़े से ग्रेप्स रख दिए हैं और टिफ़िन लग के रेडी है। और इधर मैंने बैग भी लगा दिया है, लंच बॉक्स वगैरह मैंने रख दिया है। और साथ के साथ मैं चिल्लाती भी जा रही हूँ, रियान जल्दी से तैयार हो जाओ। अगर चिल्लाएंगे नहीं तो फिर ये बहुत ज़्यादा टाइम लगा देता है। तो बीच बीच में मैं बोलती भी जा रही हूँ और अपना काम भी करती जा रही हूँ। और कटहल भी बॉयल हो गई थी तो उसको मैंने छन्नी में निकाल के रख दिया है ताकि उसका जो एक्स्ट्रा पानी होगा वो भी निकल जाएगा। और रियान भी रेडी होके आ गए हैं और इनको मैंने दे दिया है नाश्ता। तो बस सैंडविच मैंने इनको दे दिया है और बस ये अपना नाश्ता करेंगे और इसके बाद मैं इनको छोड़ने जाऊंगी। तो रियान की बात मुझे सबसे अच्छी ये लगती है कि ये खुद से ही तैयार हो जाता है, मुझे नहीं करना पड़ता है। तो बस मेरा टाइम बच जाता है। और बस जब ये रेडी होके आते हैं तब फिर इनको मैं चेक कर लेती हूँ क्या कमी है। तो बस मैं यहाँ पे इन्होंने I card वगैरह नहीं पहना था, वो मैंने पहना दिया है। तो रियान ने कैप नहीं पहनी थी, वो मैंने इसको पहना दी है। और बस इसके बाद मैं इनको छोड़ने जाऊंगी। और रियान को छोड़ने के बाद मैं फिर से किचन के कामों में लग गई हूँ। तो रियान को जब छोड़ने जाते हैं ना तो पूरे बीस से पच्चीस मिनट मुझे लग जाते हैं।
और इनका जो स्कूल है वो नौ बजे का है, तो मुझे ना पूरा साढ़े नौ बजे का टाइम हो जाता है। और अब मैं फिर से अभी चाय नाश्ते की तैयारी करूँगी। और अभी जो मैंने कटहल बॉईल किया था उसके मैं छिक्कल निकाल रही हूँ। तो जो हार्ड वाले छिक्कल होते हैं ना, जो मुंह में आते हैं, तो वो वाले मैंने छिक्कल निकाल दिए हैं ताकि जब हम खाएंगे ना तो ये छिक्कल ना आए। तो बस यहाँ मैंने सारे छिक्कल निकाल दिए हैं और इसके बाद कटहल को सेकना है। तो अभी मैं इस कटहल को नहीं सेकूँगी, अभी कर रही हूँ मैं नाश्ते की तैयारी। तो नाश्ते में वही मैं आलू के सैंडविच बनाऊँगी। और इसमें मैंने और मैंने मसाला रेडी कर लिया है, थोड़ा सा आलू मिला लिया है, थोड़ा सा प्याज मिला लिया है और बस सैंडविच मैंने बना ली है। और इनका भी ऑफिस स्टार्ट हो जाता है, तो बस इनको भी नाश्ता देना है। तो बस यहाँ देखिए सैंडविच मैंने बना लिए हैं, थोड़ी सी मैंने केचप लगा ली है, चाय भी बन गई है। बस ये नाश्ता की प्लेट रेडी है और इनको मैं नाश्ता दे दूँगी। और चाय नाश्ता करने के बाद मैं फिर से किचन में आ गई हूँ और अब मैंने गैस पे रखी है कढ़ाई। कढ़ाई में मैंने डाला है सरसों का तेल और अब इसमें कटहल को करेंगे फ्राई। तो कटहल को ना डीप फ्राई करना है, तो बस जब तक कटहल फ्राई हो रहा है तब तक मैं मसाले की तैयारी कर लेती हूँ। तो यहाँ मैंने दो तीन प्याज लिए थे, उसको मैंने छील लिया है और इसको मैं डाल रही हूँ ग्राइंडर जार में। तो मैंने इसमें दो तीन प्याज डाले हैं, दो तीन चार हरी मिर्च डाली हैं, थोड़ा सा टुकड़ा अदरक का डाला है, दो तीन चार कलियाँ लहसुन की डाली हैं। और बस इन सारी चीज़ों को मिक्सी से पीस लेंगे, एक पेस्ट बना लेंगे। और इधर देखिए कटहल भी सिक गया है और इसको सेकना है गोल्डन ब्राउन तक। और जब कटहल सेक जाएगा तब हम इसको कढ़ाई से बाहर निकालेंगे और उसी कढ़ाई में थोड़ा सा तेल डालेंगे। तेल ज़्यादा था तो मैंने थोड़ा सा कम कर लिया है। और अब इसमें हींग जीरा से तड़का लगा देंगे और इसके बाद इसमें डालेंगे पिसा हुआ प्याज और बस अब प्याज को भुनने देंगे। और जब तक यहाँ मसाला भुन रहा है तब तक मैं चावल रख देती हूँ बनने के लिए गैस पे। तो यहाँ मैंने कुकर रख दिया है गैस पे और उसमें मैंने पानी डाल दिया है। तो जब तक पानी बॉयल हो रहा है तब तक मैं चावल को धो लेती हूँ। तो ये चावल के पैकेट भरने का मुझे बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिला है, कंटेनर पूरे खाली रखे हुए हैं। तो बस यहाँ मैं कंटेनर को भर दूँगी और जो बाकी के बचेंगे चावल उनको मैं बना दूँगी। तो यहाँ देखिए दोनों पैकेट एक ही कंटेनर में आ गए हैं और बस यहाँ मैंने चावल को धो लिया है। और चावल को धोते हैं ना तो उसका जो पानी निकलता है उसको फेंकते नहीं है, उसको एक किसी बर्तन में भर के रख लो, उनको पेड़ पौधों में डालो, बहुत ही अच्छा होता है। बस चावल को धोने के बाद मैंने कुकर में डाल दिया है और कुकर मैंने बंद नहीं किया है, बस ढक्कन को मैंने ऐसे ही ऊपर से रख दिया है क्योंकि चावल को मुझे बॉईल करके बनाना है। और इधर कढ़ाई में प्याज भुन गया था, इसमें मैंने सूखे मसाले डाले हैं, धनिया पाउडर, लाल मिर्ची पाउडर और हल्दी पाउडर डाला है। और बस अच्छे से इसको मसाले को भून लेना है और जब मसाला अच्छे से भून जाएगा तब हम इसमें कटहल डालेंगे।
और बस इसमें मैंने पानी डाल दिया है क्योंकि मुझे ग्रेवी चाहिए, चावल के साथ खानी है। और अगर आपको ग्रेवी पसंद नहीं है तो आप इसको ऐसे भी बना सकते हैं। तो यहाँ देखिए मैंने पानी डाल दिया है, उसमें नमक डाला है और बस कटहल को पकने के लिए छोड़ दिया है पाँच से दस मिनट के लिए। और बढ़िया सी देखिए कटहल की सब्ज़ी बन के रेडी है। और इस तरह से बनाइएगा चावलों के साथ बहुत अच्छी लगती है। आप एक बार बनाएंगे ना बार बार खाएंगे, इतनी अच्छी लगती है। तो बस यहाँ चावल भी बन गए हैं, चावल को मैंने छन्नी में निकाल दिया है। और आज मुझे बनाना है मलाई से मक्खन। तो बहुत ज़्यादा मलाई इकट्ठी हो गई है, बिल्कुल भी टाइम ही नहीं मिल पा रहा था। तो बस इसको मैंने मलाई को फ्रिज से सुबह ही बाहर निकाल के रख दिया था ताकि थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाएगी। और बस सबसे पहले मैंने मिक्सर जार में डाला है गुनगुना पानी, इसके बाद इसमें मलाई डाली है और बस इसको थोड़ा सा चला लेना है मिक्सी से। और देखिए कितना सारा मक्खन बन के रेडी हो जाता है। और बस अब मक्खन को बाहर निकालेंगे और इसके बाद इसी में फिर से मलाई डालेंगे। तो एक बार में तो नहीं आती है, तीन चार बार में मलाई से मक्खन बनाया है मैंने। और देखिए खूब सारा मक्खन बन के रेडी हो गया है। और आज मैं इसका घी नहीं बनाऊंगी, इसको फ्रिज में रख दूंगी और नेक्स्ट डे इसका घी बनाऊंगी, क्योंकि ना घी बनने में बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो बस मक्खन को मैंने रख दिया है फ्रिज में और मिक्सी को साफ़ करके मिक्सी को रख दिया है उसकी जगह पे। और बस यहाँ पे देखिए सिंक में सारे बर्तन इकट्ठे हो गए हैं और अब जल्दी से सारे बर्तन धुलूँगी। और जो घी वाले बर्तन हैं वो मैं गर्म पानी से धोऊंगी। तो यहाँ गैस पे मैंने गर्म पानी रख दिया है गर्म होने के लिए। और बस पहले बर्तन धुलूँगी और इसके बाद मैं किचन को साफ़ कर दूँगी। तो यहाँ मैंने डिश वॉश लगाया हुआ है गैस पे और बस कपड़े से साफ़ कर देंगे और गैस मेरा अच्छे से साफ़ हो जाता है। और जो किचन का स्लैब है वो भी अच्छे से साफ़ कर दिया है। और आज मुझे फ्रिज भी साफ़ करनी थी क्योंकि फ्रिज बिल्कुल खाली है, कोई भी सब्ज़ी नहीं है। तो बस पूरा अच्छे से साफ़ करेंगे और इसके बाद इसमें सब्ज़ी भर देंगे। तो हफ्ते में एक बार फ्रिज को साफ़ ज़रूर कर लेना चाहिए, तो हमारा फ्रिज ना ज़्यादा गंदा नहीं होता है और हमारा काम भी आसान रहता है, ज़्यादा बर्डन नहीं होता है काम का। और बस यहाँ पे देखिए फ्रिज मैंने पूरा साफ़ कर दिया है और इसके बाद इसमें सब्ज़ी भर देंगे। और जो धुलने वाली सब्ज़ी है उसको मैं अलग कर दूँगी, उसको धो के रख दूँगी। तो कल नाइट में सब्ज़ी आई हुई थी तो उसको मैंने फ्रिज में नहीं भरा था क्योंकि मुझे करनी थी फ्रिज को साफ़, तो इसीलिए नहीं भरी थी। और बस फ्रिज साफ़ हो गया है और जो प्याज था वो मैंने प्याज वाले सेक्शन में भर दिया है। बाकी की जो सब्जियां हैं वो मैं फ्रिज में रख दूँगी और जितनी भी धुलने वाली सब्ज़ी है उसको मैं अलग कर दूँगी। तो बस यहाँ देखिए सब्ज़ी मैंने रख दी है और बस जल्दी से अभी घर का सारा काम निपटाऊंगी। घर मेरा पूरा फैला हुआ है। तो ये स्वीट कॉर्न है, इनको मैं डब्बे में भर के रख दूँगी। तो जब पिज़्ज़ा वगैरह बनाते हैं ना तो उसमें डालने के काम आ जाते हैं या इनको बॉईल करके भी खा सकते हैं। और जो फ्रूट्स थे उनको मैंने टोकरी में भर दिया है, इनको मैं फ्रिज में नहीं रखती हूँ। सारी सब्जियाँ मैंने खाली कर ली हैं, ये धुलने वाली सब्जियाँ हैं, इनको मैं अलग कर रही हूँ।
और बस जल्दी से अपने घर का सारा काम समेटूंगी और इसी के साथ मैं अपनी इस वाली वीडियो का कर रही हूँ यहीं पे एंड। तो ये था मेरा आज का वीडियो, कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियोस को लाइक शेयर करना ना भूलिएगा। मैं आपसे मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.